हाय गाइस, तो अभी तीन स्विंग पोजीशन ली है पाँच LAKH के आसपास की, तो सोचा एक अपडेट वीडियो बना देता हूँ। प्लस पहले तो नीचे telegram का लिंक है, अगर आप telegram पे नहीं हो तो आप ऑब्वियसली एक गलती कर रहे हो, क्योंकि वहीं पर अपडेट्स आती हैं, चार्ट्स वगैरह सब कुछ, ठीक है। तो नीचे telegram को ज्वाइन कर लो। अब आते हैं पोजीशंस के ऊपर। अगर आप पोजीशंस देखोगे तो पाँच LAKH पच्चीस हज़ार eight hundred and fifty four rupees की पोजीशन ले रखी है। करंटली we are up twenty thousand. और अब इसमें से जो पोजीशन ली है ना पाँच LAKH की, ये काफ़ी छोटी पोजीशन है, टेस्ट पोजीशन है एक्चुअल में तीनों की तीनों। किस बात का टेस्ट है ये देखने के लिए कि मार्केट वापस से पोजीशंस को सपोर्ट करती है कि नहीं करती। तो मैं चौथी पांचवी पोजीशन तब तक एंटर नहीं करूंगा जब तक ये पोजीशन मेरी फ्री नहीं हो जाती, ठीक है। अब इसके लिए क्या करना पड़ेगा, ओवर मार्केट देखो क्या होता है, आप एक एक करके पोजीशन एंटर करते हो, फिर देखते हो मार्केट उस पर कैसे रिएक्ट करती है। आपने तीन एंटर करी, तीनों पर स्टॉप लॉस लग गया, मतलब अभी टाइम सही नहीं है, थम जाओ। और आपने मान लो तीनों एंटर करी, तीनों चल पड़ी, इसका मतलब एक ग्रीन सिग्नल मार्केट ने दे दिया। अब आप थोड़ा सा रिस्क को इंक्रीज करके पुश कर सकते हो। जैसे मैक्सिमम रिस्क इन पे 0.25% का ही है पूरे कैपिटल का। तो अब मेरा कैपिटल 20 LAKH हो चुका है स्विंग के लिए, तो मैक्सिमम रिस्क जो मेरा ओपन है वो है पाँच हज़ार रुपये। और अगर ये तीनों में से दो फ्री होती है, मैं रिस्क को टेन के कर दूंगा, ठीक है। और रिस्क को बढ़ाते चलेंगे, हाफ अ परसेंट ले जाऊंगा, फिर जीरो पॉइंट सेवन फाइव ले जाऊंगा, फिर वन परसेंट ले जाऊंगा, जैसे जैसे मार्केट मेरे को सपोर्ट करेगी, ठीक है। तो अब पहले तो बात कर लेते हैं पोजीशंस की। सबसे पहली पोजीशन जो ली है वो है, वो ली है डी कैल में। अब डी कैल में आप ये हैरान हो रहे कि ये फॉल आई, आपने फिर भी पोजीशन ले ली। तो आपको एक चीज समझनी पड़ेगी, मार्केट ने यहां से यहां तक का जो मूव दिया ना, ये एक देखो, अगर मैं इसका एंगल निकालूं अभी, वो एंगल वाला टूल कहाँ पे होता था, ये ट्रेंड एंगल, ये 90 डिग्री मूव है, 73 डिग्रीज, ठीक है। ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट समझ रहे हो आप, मतलब एक ही दिशा में चला गया ये, यहां से यहां तक ना एक ही दिशा में चला गया, और ऐसे नहीं जाती मार्केट। हमें हमारे को हमारी हिस्ट्री से पता है मार्केट यूं यूं जाती है, देखो यूं, जब यूं जाएगी ना तो वो यूं करेक्ट भी करेगी एक बार, ठीक है। एक मिनी शेकआउट आता है, क्योंकि जिन लोगों को फोमो होता है ना कि हमसे मिस हो गया इस रैली में, वो घुसते हैं और वो फंसते हैं। पर इसके बाद हमने देखा सिंपली एक अच्छा वापस से move with decent volume. Selling में मुझे क्या नहीं दिख रहा, सेलिंग मुझे एक रुपए की वॉल्यूम नहीं दिख रही, बाइंग में मुझे बार बार वॉल्यूम पॉप्स दिख रहे हैं, ठीक है ना। तो यहीं से थोड़ा सा ये स्टॉक अट्रैक्टिव हो गया। उसके बाद ये एक अच्छा मूव, फिर एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात दिन तक कंसोलिडेट करा इसने।
एक अच्छा बेस बनाया। उस दिन का हाई लेके चलो, उसके बाद एक ही हाई के आसपास आसपास मार्केट घूम रही थी। अब जब मुझे इस दिन इसका हाई टूटता दिखा तो मैंने एंट्री ली यहाँ पर 27 मार्च को। एंट्री की बात करें तो 226.9, तो कहाँ पर, यहाँ पर कहीं 226.9 यहाँ पर देख लो, ये यहाँ पर लगा हुआ है, आइडियली ये यहाँ पर है 226.9, 1020 ये मेरे को तोड़ रहा है, 50 के ऊपर, 50 के नीचे ब्रेक करते ही सपोर्ट ले गया, वापस से बायर से 50 के ऊपर ले आए और कंसोलिडेट मार दिया। ठीक है, तो ये एक बड़ा क्रिस्टल क्लियर सा सेटअप था। अब देखते हैं ये यहाँ से कैसा रिएक्ट करता है। हो सकता है स्टॉप लॉस ले, बिल्कुल हो सकता है, बट क्या ये हो सकता है फिर से अपने नए हाई टच करे, बिल्कुल हो सकता है। अब मेरे को तो नहीं पता, आपको तो नहीं पता भाई, हम में से कोई अंतर्यामी तो है नहीं कि हमें पता हो स्टॉक में आगे क्या होगा। हमारा काम है रिस्क मैनेज करना, पोजीशन बनाना। लॉस होगा पाँच हजार का, प्रॉफिट होगा पचास हजार का। ऐसी मैं आइडिया दे रहा हूँ कि पाँच का लॉस हो रहा है तो ये सोच के चलेंगे कि पंद्रह बीस पच्चीस हजार का प्रॉफिट हो, हमें ये सोच के अपनी आगे बढ़ना है। ठीक है, तो ये तो हो गई ट्रेड डी कैल का। अब आते हैं संदर टेक्नोलॉजीज पे। संदर टेक्नोलॉजी में मैंने इस दिन ट्रेड लिया था पहला, लेकिन मैंने जाते जाते क्लोज कर दिया, बट अगले ही दिन ओपन पे ही बाय कर लिया, क्योंकि इस दिन ना मैं आ, थोड़ा समझ लो हड़बड़ाई में क्लोज कर दिया था। वेडनेसडे को एफ एन ओ की थोड़ी सी गुस्से में इसको क्लोज कर दिया ट्रेड को। तो इसके ओपन पर ही मैंने दोबारा इसको बाय कर लिया और वहां पे मेरे को एक दो पॉइंट का लॉस हो गया, बट कोई नहीं, बहुत ही छोटी पोजीशन बिल्ड करी थी 509.8 पे। ठीक है, 500 यहाँ कहीं। अब अगर आप तीनों में एक चीज नोटिस करोगे ना, तो हम अगर तीनों के नीचे वॉल्यूम देखेंगे तो वॉल्यूम पॉप्स मिलेंगे हमारे को बाइंग की साइड, सेलिंग की साइड नहीं देखने को मिलेंगे वॉल्यूम पॉप्स। ठीक है, और एक चीज क्या नोटिस करी, सेम ही दिन, जिस दिन 14 मार्च के दिन ही देख लो आप, 14 मार्च का दिन है जिस दिन हर स्टॉक में रैली आई थी, 14 मार्च के दिन ही ये स्टॉक भागा है, उसके बाद इसने सेम ही कंसोलिडेशन दी है 7 दिन और सेम ही मूव दी है। अभी तक तो वॉल्यूम पॉप भी नहीं आया इसमें, है ना। तो लगभग लगभग आप ये कह सकते हो ये तो बड़ा रिपीटेबल सा पैटर्न हो गया, है ना। बट ये ऐसे ही मार्केट मूव करती है, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, मार्केट का सिस्टम तरीका ही है चलने का। ठीक है, 10 20 50 सबके ऊपर है। अब स्टॉक को हम ट्रेल करेंगे स्टॉप लॉस के साथ 501 के, 500 रुपए लेके चल लो आप। ठीक है, तो 10 पॉइंट का स्टॉप लॉस है मात्र 2500 रुपए। 2500 रुपए कितने हो गए 20 लाख के ऊपर, 0.125। ठीक है ना। तो ज्यादा से ज्यादा लॉस क्या 2500 रुपए का लॉस होगा ना, इसमें मेरे को उल्टा अपॉर्चुनिटी मिलेगी तो मैं ऐड करूंगा, नहीं मिलेगी तो मैं इसको ट्रेल करूंगा बढ़िया आराम से अपना। ठीक है, अगला जो स्टॉक है जो हमने एंटर किए, जो कि मेरा एक, अगर आप प्रीवियसली आप मेरे को फॉलो करते होगे तो आपने ये ट्रेड भी देखा होगा मेरे चैनल के ऊपर, जिसमें हमने लगभग लगभग नब्बे हज़ार का कुछ प्रॉफिट कराया। तो मेरे लिए ऑलरेडी एक बहुत बड़ा विनर रह चुका है बैंक ऑफ महाराष्ट्र। अब इसने फिर से मेरे को अपॉर्चुनिटी दी है। अब इसकी अपॉर्चुनिटी समझने के लिए ना, जनरली अगर आपने मेरे को देखा होगा, मैं हमेशा बोलता हूँ कि जब भी, भी स्टॉक ऐसे बड़े बड़े मूव देता ना, मैं इग्नोर करता हूँ उसको, फिर मैं हटा देता हूँ उसको अपनी पिक्चर से। लेकिन इसमें और उनमें क्या डिफरेंस है? वॉल्यूम। भाई वॉल्यूम जो होती है ना वो की है, ठीक है। वॉल्यूम देख लो आप, कहाँ है वॉल्यूम, बाइंग में क्यों है वॉल्यूम और सेलिंग में क्यों नहीं है वॉल्यूम। और पैटर्न की बात करें तो फिर आप कहोगे सेम पैटर्न आ गया कि वही चौदह मार्च को अप मूव आया, सात दिन का कंसोलिडेशन और पॉप, और पॉप पे ही हम बाय कर रहे हैं, है ना। और इस जिस दिन पॉप आया उस दिन 57.958 की वॉल्यूम भी आई है। वहीं पे अगर मैं स्टॉक की एवरेज वॉल्यूम देखूँ तो 51 है, 51 होनी नहीं चाहिए 51, मगर हो सकता है हो। यहाँ पे 51 दिखा रहा है, हो सकता है 51 हो, बट आप देखो बड़े बड़े दिन पे 76, 57, 160। और अगर मैं अभी भी आपको सेम चीज दिखाऊंगा ना कि ये एकदम से स्ट्रेट डाउन मूव क्यों आया है, क्योंकि ये देखो, let me show you, ये कौन सा एंगल है भाई? सत्तर परसेंट के एंगल पे स्टॉक मूव करता है क्या? नहीं, सत्तर परसेंट के स्टॉक पे एंगल पे मूव कर रहा है तो वो ऐसा वॉयलेंट, एक वॉयलेंट डाउन मूव देगा, उसके सिस्टम में है, ठीक है। और ये देखो, हो सकता था आप ये सेम पैटर्न देखकर, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे ले जाऊं चार्ट को, ठीक है, ये सेम पैटर्न देखकर आप हो सकता है यहाँ पर एक ट्रेड लो जब ये ब्रेकआउट आया, ये राइट, आप ये ट्रेड लोगे, हो सकता है आप लो, वॉल्यूम पॉप भी है, कुछ गलत नहीं है इस ट्रेड के अंदर, लेकिन इसमें स्टॉप लॉस हिट हो गया। तो इसका क्या सोल्यूशन है? इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। फर्क सिर्फ इतना होगा, जब आपने यहाँ पे ट्रेड लिया आपने पाँच हजार का लॉस करा, जब आपने यहाँ पे ट्रेड लिया आपने पच्चीस हजार का प्रॉफिट करा, तो पाँच, पाँच हजार का पहले लॉस करा था, पच्चीस हजार का प्रॉफिट करा, कितना प्रॉफिट निकला? बीस हजार। ट्रेड दोनों में पाँच पाँच हजार के दो बार ले लिया आपने। प्रॉफिट सिर्फ और सिर्फ आपकी रिस्क मैनेजमेंट पे आएगा और कहीं पर नहीं आएगा। और थोड़ा सा आपके स्किल पर कि आप कब एंटर करते हो, कब एग्जिट करते हो, कैसे मैनेज करते हो अपने ट्रेड को। ये नहीं कि पाँच हजार का रिस्क लिए दस हजार होते ही काट दो। कई लोग पाँच हजार का प्रॉफिट लेते हैं, वो पाँच हजार का ट्रेड लेते हैं, वो सात हजार पे ही काट देते हैं। मतलब खोने को पाँच हजार रुपये लगा रखे थे, कमाने को दो हजार रुपये। अगर ऐसे आप चलोगे तो आप प्रॉफिटेबल नहीं बन सकते।
ठीक है। तो अभी मेरे पास फिलहाल तीन ही ट्रेड एक्टिव है, मैं अभी स्कैनिंग भी करूंगा कल, वो वीडियो डल जाएगी कि कौन कौन से नए स्टॉक मेरी लिस्ट में है। बाकी टेलीग्राम पे भी आ जाएंगे, तो नीचे टेलीग्राम का लिंक है, कृपया करके टेलीग्राम पे आ जाइए और सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, लाइक कर दो, और अगर ऐसी वीडियो और डिटेल वीडियोस आप चाहते हो तो भाई कमेंट भी कर दिया करो, ताकि थोड़ा पता लगे कि इच्छा है लोगों की। ठीक है, थैंक यू फॉर वॉचिंग और थैंक यू।